फ्रेंड्स, आपके अपने YouTube channel Shitesh commerce tutorial में आपका स्वागत है। मैं शीतेश कुमार कुशवाहा आज आपके समक्ष आपके मिड टर्म एग्जाम पैटर्न 2022-23 से संबंधित संपूर्ण जानकारी एक नोटिफिकेशन के माध्यम से देने वाला हूं, जो दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर यूनिवर्सिटी द्वारा 21/10/2022 को जारी की गई है। फ्रेंड्स, आपको बता दूं कि इसके पहले मैंने एक और वीडियो अपलोड किया हुआ था दो सप्ताह पहले, जिसमें मिड टर्म एग्जाम पैटर्न्स के बारे में बताया था और वो बिल्कुल सही था, बट उस समय कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया था। तो फ्रेंड्स, आपको इस वीडियो के माध्यम से प्रैक्टिकल और नॉन प्रैक्टिकल सब्जेक्ट के मार्क्स किस प्रकार डिवाइड किए गए हैं उसकी संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। तो वीडियो को बिना स्किप किए हुए अंत तक देखिएगा और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ऑल पे सेलेक्ट कर लीजिए, ताकि इसी तरह का वीडियो और वीडियो लेकर के आएंगे तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको प्राप्त होगा। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना टाइम को वेस्टेज करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको बता दें कि आपके जो नॉन प्रैक्टिकल सब्जेक्ट हैं मिड टर्म का, तो वो 40 मार्क्स का होने वाला है और इसमें जो है 15 नंबर का आपका पेपर आएगा जो लिखित होगा और एक घंटे का आपका होगा और तीन पाली में पेपर होने वाला है, आपको पता ही है, 9 से 10 और 12 से 1 और 3 से 4, एक एक घंटे का होगा और 15 नंबर का होगा, ठीक है, जिसमें 6 क्वेश्चन आएंगे और इसमें से आपको 3 क्वेश्चन कोई करना होगा। प्रत्येक क्वेश्चन 5 नंबर का होगा, यानी 15 नंबर का आपका क्वेश्चन करना होगा, ठीक है। अब बात करते हैं आपके इंटरनल मार्क्स कैसे मिलेंगे, जो 25 नंबर के होंगे ये कैसे मिलेंगे। तो फ्रेंड्स, आपको 10 नंबर का असाइनमेंट लिखना होगा जो 500 से 600 शब्दों में होगा और 10 नंबर का आपका फील्ड वर्क या प्रोजेक्ट होगा, ठीक है, ये मिलेगा। और बाकी 5 नंबर जो है आपकी उपस्थिति के आधार पर यानी अटेंडेंस के आधार पर मिलेगा, ठीक है। अब बात करते हैं फ्रेंड्स कि आपके प्रैक्टिकल प्रश्न पत्र में किस प्रकार डिवाइड है मार्क्स। तो आपको बताते हैं कि जो प्रैक्टिकल प्रश्न पत्र जो मिड टर्म के होने वाले हैं, 30 अंक का विभाजन किस प्रकार किया गया है। तो 20 नंबर जो है आपका लिखित यानी सब्जेक्टिव होगा, जिसमें 6 क्वेश्चन आएंगे और इसमें से 4 क्वेश्चन करना होगा और प्रत्येक क्वेश्चन 5 नंबर का होगा, तो 4 पच्चे 20 यानी 20 मार्क्स आपके ये हो गए। अब बात करते हैं 10 नंबर जो इंटरनल है वो कैसे मिलेगा। तो ये 4 नंबर आपका असाइनमेंट जो 400 से 500 शब्दों में लिखना होगा और 4 नंबर आपका फील्ड वर्क या प्रोजेक्ट के आधार पर होगा और 2 नंबर आपकी उपस्थिति के आधार पर होगा, ठीक है फ्रेंड्स। अब बात करते हैं कि आपका प्रैक्टिकल में जो 25 अंक का विभाजन जो है वो किस प्रकार किया गया है प्रैक्टिकल प्रश्न पत्र में, ठीक है। तो 10 नंबर जो है बाह्य अंक मौखिकी ट्यूटोरियल पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन के आधार पर मिलेगा, ठीक है। और 15 नंबर जो इंटरनल होगा उसका विभाजन जो है, देखिए 6 अंक आपके असाइनमेंट जो 400 से 500 शब्दों में लिखना होगा और 6 अंक आपका फील्ड वर्क या प्रोजेक्ट के आधार पर होगा और 3 अंक आपकी उपस्थिति के आधार पर होगा।
अब बात करते हैं जो सब्जेक्ट पूरे के पूरे आपके 100 मार्क्स के होते हैं और इसका पेपर नहीं होता है और इसका टाइम टेबल भी नहीं आएगा, आपका टाइम टेबल में आपका इस सब्जेक्ट का नहीं दिया हुआ होगा, ठीक है। जैसे आपका जो सेकेंड सेमेस्टर में B.Com सेकेंड सेमेस्टर में कंप्यूटराइज अकाउंटिंग का हुआ था, बिल्कुल वैसे ही, और सेकेंड सेमेस्टर जो BA में सोशोलॉजी में हुआ था और भी कुछ सब्जेक्ट्स में हुआ था, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको बता दें कि वो पूरे के पूरे 100 मार्क्स जो है ना वो किस प्रकार डिवाइडेड है आपको दिखा देते हैं, ठीक है। तो इसमें जो है केवल जो प्रैक्टिकल होगा उसमें इंटरनल और बाह्य परीक्षण द्वारा संपादित किया जाएगा। और आपको बता दें कि इसमें भी जो 25 नंबर है वो आंतरिक होगा, लेकिन इसका विभाजन कुछ अलग तरीके से किया गया है। 25 नंबर में जो 5 नंबर है वो आपका प्रैक्टिकल परफॉर्मेंस के आधार पर होगा, ठीक है, और 15 नंबर प्रैक्टिकल रिकॉर्ड कॉपी के आधार पर होगा और 5 नंबर आपकी उपस्थिति के आधार पर होगा। तो 25 नंबर आपका इंटरनल डिवाइड हो गया, क्लियर है। अब बात करते हैं कि आपका जो 75 नंबर का जो विभाजन किया गया वो किस प्रकार किया गया है। तो ये 30 नंबर का आपका मेजर एक्सरसाइज है, 25 नंबर आपका माइनर एक्सरसाइज है और 20 नंबर का आपका मौखिक प्रश्न है। अब ये नंबर कैसे मिलेंगे आपको, तो फ्रेंड्स आपको बता दें कि आपके कॉलेज में जो आएंगे एग्जामिनर वो किसी राजकीय महाविद्यालय से हो सकते हैं या यूनिवर्सिटी से हो सकते हैं, और वो लोग लोगों के नियंत्रण में ये पूरे मार्क्स होंगे, ठीक है। उसमें एक व्यक्ति जो आएंगे वो इंटरनल वाले होंगे और एक व्यक्ति जो आएंगे वो एक्सटर्नल वाले होंगे, ठीक है। तो इंटरनल और एक्सटर्नल दो व्यक्ति आएंगे एग्जामिनर जो होंगे, ठीक है। और आपको बता दें कि इंटरनल तो मैंने बता दिया आपको, लेकिन एक्सटर्नल में जो 75 नंबर होगा इसमें मेजर एक्सरसाइज जो आपके कॉलेज द्वारा लिखवाया जाएगा, फाइल बनवाया जाएगा, और माइनर एक्सरसाइज के लिए जो 25 नंबर का है इसका भी फाइल तैयार कराया जाएगा, ठीक है। और 20 नंबर जो है आपका एग्जामिनर द्वारा मौखिक क्वेश्चन पूछे जाएंगे और उसके आधार पर आपको नंबर दिए जाएंगे। तो फ्रेंड्स देखिए ये है आपका जो एक्चुअल में जो एग्जाम मिड टर्म का ये आपके समक्ष है। और फिर आगे की जो भी अपडेट अगर जो आप समय पर पाना चाहते हैं तो फ्रेंड्स बिल्कुल चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल पे सेलेक्ट कर लीजिए, ताकि इस तरह के वीडियो लेकर के आते रहेंगे और आपको नोटिफिकेशन भी मिलता रहेगा। और हमारे चैनल पे हर जो BA B.Sc B.Com के जो माइनर सब्जेक्ट है उसके सभी क्वेश्चंस हमारे चैनल पे मिलते हैं, और B.Com के तो संपूर्ण सब्जेक्ट का। तो फ्रेंड्स चैनल तो सब्सक्राइब करना बनता ही है। तो आज के लिए बस इतना ही, thank you.